नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का Computer Practical Lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे google font. अब इसमें ये किस किस तरीके के google font होते हैं मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने कोरल ड्रॉ में और मैं यहाँ पे आपको एक नंबर पेज पे आता हूँ और मैं यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। आ, ये देखिए हमारा गूगल का जो फ़ॉन्ट है वो हमारा पहले जो था पुराना वाला था और अब नया वाला जो गूगल है वो अब कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप देख ही रहे होंगे, पहले पेज पे ये था, दूसरे पे ये है। तो ये जो हमारा पहले वाले पेज पे है, ये गूगल जो है हमारा, ये पुराने फ़ॉन्ट में था और उस पुराने फ़ॉन्ट का नाम जो था वो ये है जर्जिया। जर्जिया फ़ॉन्ट पुराने गूगल के लिए यूज़ किया जाता था। ये हमारा पुराना पुराना फ़ॉन्ट था और इसको मैं आपको लिख के भी दिखाता हूँ। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको, जर्जिया जो फ़ॉन्ट था ना वो सिस्टम में पहले से ही स्टोर था। जब आप विंडो डालेंगे तो आपके ये साथ ही आएगा, विंडो के साथ ही आएगा। लेकिन अब जो नया फ़ॉन्ट आया है वो अलग से आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं जर्जिया डालता हूँ, तो ये देखिए जर्जिया आ गया और मैं इसे एंटर कर देता हूँ। तो आप इसको बिल्कुल मिला सकते हैं, ये गूगल बिल्कुल इसी फ़ॉन्ट से मैच करेगा क्योंकि जो जर्जिया फ़ॉन्ट है वो गूगल में लगा हुआ है और ये पहले से ही सिस्टम में था। लेकिन अब जो नया फ़ॉन्ट आया है वो एक नया फ़ॉन्ट बनाया गया है और वो आपको सिस्टम में नहीं मिलेगा बाय डिफ़ॉल्ट, वो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ये इसका है फ़ॉन्ट, जर्जिया फ़ॉन्ट, और गूगल इस तरीके से लिखा जाता है। अब नए वाले की बात करते हैं तो ये देखिए हमारा नया वाला फ़ॉन्ट है, ये आपको मैंने यहाँ पे लिख के दिखा दिया और इसका नाम है प्रोडक्ट सन्स। प्रोडक्ट सन्स ये फ़ॉन्ट का नाम है नए वाले गूगल का। और ये लिखने में कुछ इस तरीके से होता है, नीचे मैं आपको एरो के द्वारा दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से। ये वाला गूगल इससे इस बार लगाया गया है। तो फ़ॉन्ट अब की बार बहुत अच्छा यूज़ किया है इन्होंने। ये देखिए आप यहाँ पे देख रहे होंगे। और ओल्ड वाला मैंने अभी आपको दिखाई दिया। और ऐसा नहीं है कि मैंने पिक्चर को अपने पास रखा था, आप यहाँ पे गूगल करके देख सकते हैं। ओल्ड वाला जो गूगल था वो जर्जिया फ़ॉन्ट में था और अब यहाँ पे प्रोडक्ट सन करके नया फ़ॉन्ट लग चुका है। यहाँ पे देखिए देखिए यहाँ पे एक पिक्चर आ रही है, ये रहा ओल्ड वाला, ये रहा, तो ये देख सकते हैं आप, ठीक है। अब चलिए एक नई चीज़ के बारे में और बात कर लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको google font के बारे में बताने वाला था। तो यहाँ पे जब आप google font डालेंगे ना, तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाला जो लिंक आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो गूगल के अंदर काफ़ी सारे फ़ॉन्ट होते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सारे एक एक करके फ़ॉन्ट शो हो रहे हैं। तो इन फ़ॉन्ट्स को भी आप डाउनलोड करके अपने यूज़ में ले सकते हैं। गूगल अपनी तरफ से जो फ़ॉन्ट यूज़ करता है अपने पूरे वेबसाइट वगैरह में और यूट्यूब इन सब चीज़ों में, तो वही सब फ़ॉन्ट आप यहाँ पे डाउनलोड करके अपने पास भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए ये भी एक फ़ॉन्ट है। अभी ये हिंद फ़ॉन्ट को, को मैंने डाउनलोड किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे इसको दिखाता हूँ कि किस तरीके से टाइप होगा। तो हम चलते हैं अपने कोरल ड्रॉ में। और ये काम वैसे मैं आपको एम एस वर्ड में भी दिखा सकता था, लेकिन कोरल ड्रॉ में हम टाइप कर लेते हैं, एम एस वर्ड में ले चलेंगे जब कोई दिक्कत आएगी तो।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे हमने हिंद फ़ॉन्ट को डाउनलोड किया था, तो यहाँ पे हिंद टाइप करेंगे तो ये हिंद आ गया है। और यहाँ पे हम अब लिखेंगे हिंदी में कुछ, और इस तरीके से मैं यहाँ पे टाइप कर लूँगा। टाइप करने से पहले आपको यहाँ पे एक शॉर्टकट दबाना है, आपको दबाना है अल्ट शिफ्ट। अल्ट शिफ्ट को दबा के छोड़ देना है आपको। इसके बाद एक फ़ॉन्ट अप्लाई हो जाएगा। ये फ़ॉन्ट आपको आपके सिस्टम में ऐसे काम नहीं करेगा, इसके लिए आपको गूगल इनपुट टाइप करना पड़ेगा। और इसकी मैंने एक वीडियो बनाई है, वो भी जल्दी आ जाएगी किस तरीके से वो काम करता है। तो वो डाउनलोड करके आपको ये कमांड दबानी है, अल्ट और शिफ्ट दबाना है, तो ये अप्लाई हो जाएगा। आप ऐसे हिंदी लिख पाएंगे। तो ये देखिए हिंदी में मैंने लिख लिया है। और यहाँ पे देखिए जो वर्ड है मेरे वो टूटे टूटे आ रहे हैं। अभी इन सबको हम क्लियर करते हैं। क्लियर करने का एक सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप इसको क्या कीजिए, यहाँ पे मैंने अपने लिख लिया है हिंदी वर्ड को, और यहाँ से मैं अब इसको सेलेक्ट करूँगा। यहाँ देखिए पृथ्वी भी ठीक तरीके से लिखा हुआ नहीं आ रहा है। यहाँ पे मैं अपने पहले तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल लूँगा, तो मेरा एम एस वर्ड ओपन हो गया है। यहाँ से मैं इसको कंट्रोल ए करके कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट करूँगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा फ़ॉन्ट बिल्कुल सही तरीके से आ रहा है। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा भी कर देता हूँ और थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ। तो इसको हम करेंगे कंट्रोल ए, सेलेक्ट करा, इसको सेंटर लगाया, कंट्रोल ई और कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन दबाया फ़ॉन्ट को बड़ा करने के लिए, ठीक है। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से है, लेकिन अभी इसमें हिंद अप्लाई नहीं था, हिंद को हमने अप्लाई किया और अप्लाई करके यहाँ पे एंटर किया। तो देखिए हिंद कितना प्यारा फ़ॉन्ट है, आप इसको अपने अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। वैसे अगर आप यूनिकोड लैंग्वेज को यूज़ करते हैं तो वो मंगल फ़ॉन्ट होता है, और मंगल फ़ॉन्ट आप देख ही रहे होंगे कि आपने यूज़ किया होगा अगर आप यूज़ करते हैं तो। और हिंद आपको बहुत अच्छा फ़ॉन्ट मिलेगा। और यहाँ पे देखिए और भी कई तरीके के फ़ॉन्ट आ रहे हैं। ये देखिए ये भी टेको करके एक फ़ॉन्ट है, ये भी हिंदी का फ़ॉन्ट है, ये भी बहुत अच्छा फ़ॉन्ट है। आप इसको डाउनलोड करके यहाँ पे देखिए ऐसे क्लिक करेंगे डाउनलोड फैमिली आ जाएगा, यहाँ से क्लिक करके इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.